बच्चों अभी तक हमें एंट्रोपी में एंट्रोपी की डेफिनेशन पढ़ चुके हैं और उसका मीनिंग समझ चुके हैं कि किसी भी निकाई या तंत्र की एंट्रोपी उसकी आविवस्था को प्रदर्शित करता है अगर किसे निकाई की आविवस्था गर जादा होगा तो इसका entropy भी क्या होगा जादा अगर उस निकाई की आविवस्था कम है तो entropy क्या है मेटा कम है तो ये चीज़े हम पढ़ चुके हैं अब हमें यह सीखना है कि किसे निकाए के लिए entropy में परिवर्तन की calculation हम किस प्रिकार से करते हैं तो जो topic हम start करने वाले हैं उस topic का नाम है entropy परिवर्तन की गढ़ना calculation of entropy change entropy में परिवर्तन अगर हमें निकालना है तो एक formula आपको याद करना होगा और वो formula है delta S बराबर Q reversible upon T क्या formula है बेटा delta S बराबर Q reversible upon T सुनते जाना समस्ते जाना कई सरे doubt अगर आपके मन में आए तो अपने मन में रखना सारे doubt में अपने आप clear करता जाओंगा delta S बराबर क्या है बेटा formula Q reversible upon T में divided by क्या है बेटा यहाँ पर ताप है अगर इस formula की help से इस entropy का हम मातरक बताना चाहें तो क्या हो जाएगा Joule per Kelvin या फिर क्या हो जाएगा calorie per Kelvin यह बात बहुत important है कि entropy में परिवर्तन या entropy का जो मातरक है उसमें हम उर्जा को divide करते हैं किसे बेटा ताप से मतलब calorie per Kelvin या Joule per Kelvin या Kelvin की जगह आप degree Celsius भी यूज कर सकते हैं तो और हम क्या मातरक यूज कर सकते हैं हाँ पर Joule per degree Celsius या calorie per degree Celsius clear है यो ओले चीज़ अब इस formula का derivation हमारे काम कर नहीं है यह इसका derivation physics से आता है grade नोड चक्र जो हमारे इस moment पर कोई काम कर नहीं है तो इसका derivation हमारे बिलकुल भी काम कर नहीं है बढ़ है यह formula अभी के अभी हमें याद करना है इस formula में बहुत सारे logic छुपे हुए हैं इस formula में बहुत सारे doubts भी छुपे हुए हैं हो सकता है इस formula को देख करके आपको कुछ doubt भी आए चलिए मैं one by one चीजों को समझाऊंगा ध्यान से सुनते रहना सबसे पहला doubt जो बच्चों को आता है यहाँ पर वो यह है कि delta S जो है वो ताप के वितकरमानुपाती है हमने तो पढ़ा था कि किसी भी निकाय का ताप बढ़ारने पर उसकी entropy बढ़ती है और ताप कम करने पर entropy क्या होता है विटा कम होता है यह हम आलड़ी पढ़ चुके हैं तो इसका मतलब क्या है what is the meaning of delta S inversely proportional to temperature delta S कमान ताप के वितकरमानुपाती है इसका field क्या है इसका logic क्या है चलिए इस बात को मैं समझाने के लिए एक example लोगा मानली जी हमारे पास में एक निकाय है मानली जी हमारे पास में एक निकाय है और इस निकाय में मानली जी गैस है चलिए और इस gas का ताप मालेते हैं 10 degree Celsius है कितना ताप है बेटा इसका 10 degree Celsius और इस निकाए को हमने कुछ उश्मा को इसको मैंने कुछ उश्मा दिया और उश्मा को लेकर के इसने अपना ताप बढ़ा लिया और अब नया ताप हो गया कितना बेटा 20 degree Celsius मैंने इस निकाय को उश्मा दिया उश्मा को खाकर के इस निकाय ने अपने ताप को बढ़ा दिया मुझे बताईए निकाय को अगर हमने उश्मा दिया अगर उसका ताप बढ़ गया तो logically entropy बढ़ेगा या कम होगा बढ़ेगा, simple सी बात है ताप बढ़ेगा तो entropy क्या होगा बढ़ेगा माली जी हमारे पास एक और निकाय है और उस निकाय का ताप माल लेते हैं इस बार 100 degree Celsius है वही निकाय है, same निकाय है बस अंतर इतना है कि वहाँ ताप 10 degree Celsius था इस बार ताप मैंने कितना माल लिया बढ़ेगा 100 degree Celsius अगर 100 degree Celsius वाले निकाय को भी मैंने इतनी ही उश्मा दिया अगर वहाँ 10 जूल दिया तो यहाँ पर भी 10 जूल ही दिया same amount of उश्मा दिया समान उश्मा हमने इसको दिया है तो अब इस निकाय का ताप बढ़के माल लेते हैं हो गया 110 degree Celsius पहले भी ताप में परिवरतन कितना हुआ 10 बाद में भी ताप में परिवरतन कितना हुआ 10 लेकिन हाँ ताप बढ़ गया तो बेटा entropy भी क्या हो गया बढ़ गया जब भी ताप बढ़ेगा तो entropy बढ़ेगा इसमें कोई बात नहीं है तो हमने दो case लिए जो first case है और जो second case है अब इन दोनों पर focus करना इन दोनों में से मुझे बताईए क्यों इन दोनों बॉक्स पर focus करना इन दोनों में से कौन सा निकाए जादा entropy पर हुगा सिदी सी बात है क्योंकि दूसरा निकाए पहले ही जादा ताप पर है मतलब यह जो second वाला निकाए है यह पहले से ही अधिक entropy पर है अगर पहले से ही अधिक entropy पर है तो इसमें entropy में परिवरतन जादा नहीं हो पाएगा आरे यह बात समझ में जिबकि जो पहला वाला निकाए है उसका entropy बहुत बहुत कम है तो उसका अंट्रोपी कम है, तो उसमें यंट्रोपी परिवर्दन क्यों होगा, बिता जादा होगा, वे सिंपल सा एग्जामपल है, मानली जी ए, हम किसी एक, एक बहुत बड़े, बड़े अमिरी इंसान की हम बात कर रहे हैं पर, कि मानली जी है, हमारे पास मकेशंभानी जी पैए उनको हमने मालीज ये दस when比較 पाइगी सिमिलर्ली अगर अंडिने रिलेटिवली जाद पड़ेगीmen। कहने का मतलब आमईरी तो दोनों की बड़ी है एंट्रोपी दोनों की बड़ी है लेकिन एंट्रोपी में परिवर्तन जादा किसके लिए होगा उसके लिए एंट्रोपी में परिवर्तन जादा होगा जिसके लिए एंट्रोपी पहले से ही कम थी जिसका ताप पहले से ही कम था result क्या है यहाँ पर result यह है कि दोनों का ही entropy बढ़ेगा लेकिन पहले वाले का entropy में rise या entropy में व्रद्धी क्या होगी बिटा जादा होगी क्यानि कि उस निकाई के लिए entropy में परिवर्टन जादा होगा जिसका ताप क्या होगा कम मैं वापस समझा रहा हूँ मैं वापस सेंटेंस को बोल रहा हूँ उस निकाई के लिए entropy में व्रद्धी जादा होगी जिसका ताप क्या होगा बिटा कम होगा वैसे ये बात हमारे कहीं काम नहीं आने वाली बट फिर भी एक doubt आता है curiosity होती है मन में उस curiosity को मैंने solve किया हमने ये कहा ये entropy नहीं है ये entropy में व्रद्धी है ये entropy में परिवर्तन है entropy में व्रद्धी उसके लिए जादा होगी जिसका ताप क्या होगा बिटा कम होगा कब जब दोनों निकाई को हमने बराबर उश्मा दिया क्यों का मन समान है क्यों का मन दोनों में समान है उसके लिए entropy व्रद्धी जादा होगा जिसका ताप क्या होगा बिटा कम होगा understood है वाली चीज अब दूसरा doubt आता है कि सर यहाँ पर हमने उश्मा को reversible ही लिया उतक्रमणी ही लिया अनुतक्रमणी में क्या दिक्कत है अगर इसका answer यह है कि मैंने आपको पढ़ाया था कि दो प्रकार के प्रक्रम होते हैं एक तो होता है बिटा उतक्रमणी है चलिए पहले मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर अनुतक्रमणी की अनुतक्रमणी है मानली जी हमारे पास में एक निकाए है और निकाए में गैस भरी हुई है क्या भरी है बिटा गैस और इस गैस को हमने उश्मा सप्लाई किया इस गैस को मैंने उश्मा दिया अगर अनुतक्रमणी रूप से उश्मा दिया हम जानते हैं अनुजक्रमनी प्रक्रम जो होते हैं वो बहुत तिवर प्रक्रम होते हैं कैसे होते हैं बहुत तिवर प्रक्रम अगर बहुत तेजी से मैंने इसको उश्मा दिया एक दम में उश्मा आई होगा ये कि यहां यहां के जो अडू होंगे उनकी entropy बहुत भयंकर बढ़ जाएगी लेकिन बाद वाले molecule की या बाद वाले अनों के entropy बढ़ ही नहीं पाएगी क्योंकि एक दम में उश्माई बहुत तिवर प्रक्रम था इस प्रकार के निकाय का यहां यहां तो ताप बहुत जादा बढ़ गया यहां यहां ताप बहुत जादा नहीं बढ़ पाया कहने का मतलब system यानिके निकाय जो है वो non uniform है मतलब सभी अनों का ताप समान नहीं है तो हम किस-किस अनों का ताप मापेंगे यह हमारे लिए संभव नहीं है बात इतनी सी है कि हमें इस निकाय को जो उश्मा देनी होगी वो कैसे देनी होगी बेटा उतकरमनी रूप से देनी होगी अगर उतकरमनी रूप से उश्मा हम देंगे तो सभी यानिकि अगर हम उसे धीमे धीमे अगर उश्मा देंगे धीमी धीम उश्मा देने से फैदा क्या होगा कि पूरे के पूरे निकाय का ताप समान रूप से बढ़ेगा पूरे के पूरे निकाय का एंट्रॉपी व्रधी समान रूप से होगी और इस प्रकार के निकाई की ही हमें एंट्रोपी में परिवर्तन क्याकुलेट करना होगा आर ये बात समझ में क्योंकि हमारे को उत्क्रमणिये प्रक्रम लेना है उत्क्रमणिये में फाइदा क्या है बिटा क्योंकि ये धीमा प्रक्रम है धीमा प्रक्रम होगा तो पूरे निकाय का एंट्रोपी वरधी क्या होगा बराबर और ऐसे निकाय की ही हमें एंट्रोपी परिवर्तन निकाल पाएंगे understood है चलिए लेकिन हाँ पिटा ये कोई खास important बात नहीं है हमारे को तो ये formula याद करना है और formula क्या है अब हमें विभिन प्रक्रमों में एंट्रोपी परिवर्तन की गढ़ना करनी है सबसे पहले हम समतापी की बात करेंगे सम आईतनी की बात करेंगे रिधोश्मी की बात करेंगे विभिन प्रक्रम हम लेंगे और विभिन प्रक्रमों में हम लोग जो है एंट्रोपी परिवर्तन की बात करेंगे सबसे पहरा प्रक्रम में लोगा उत्करमनिय समतापी प्रक्रम उत्करमनिय समतापी प्रक्रम की में बात कर रहा हूँ चलिए समतापी प्रक्रम जैसे ही मैंने बोला बेटा मैं एक बार यहां इसके सामने आ गया एक बार सूचिए कि समतापी प्रक्रम के बारे में आप क्या-क्या जानते हैं हम समतापी प्रक्रम के बारे में जानते हैं कि उसमें ताप में परिवर्थन कितना होगा 0, delta E कितना होगा 0, delta H कितना होगा 0, और अगर delta E 0 है तो Q बराबर minus W भी होता है आपको याद होना चाहिए Q बराबर क्या होता है बिटा minus W और साथ ही साथ समतापिय प्रक्रम में P1 V1 बराबर P2 V2 भी होता है तो यह सारी वो बाते हैं जो हम समतापिय प्रक्रम में पढ़ चुके हैं चलिए, समतापिय प्रक्रम की में बात कर रहा हूँ, उश्मगतिकी के प्रत्हम नियम के अनुसार delta E बराबर क्या होता है Q प्लस W, अगर समतापिय प्रक्रम है तो delta E कितना होगा 0, delta E कितना होगा बिटा 0, अगर इस 0 को मैं यहाँ पुट कर दूँगा तो Q बराबर कितना आएगा बिटा minus W, Q बराबर कितना आगया minus W जो हम पहले से ही जानते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर उतक्रम्निय प्रक्रम लिया है reversible process लिया है इसलिए मैंने बोल दिया Q reversible बराबर किया हो जाएगा minus W reversible और हम जानते हैं कि उतक्रम्निय समतापिय प्रक्रम में कारे का फॉर्मला हमने कारे का फॉर्मला याद किया था उतक्रम्निय समतापिय प्रक्रम में जो क्या होता है बिटा minus 2.303 nRT log V2 by V1 याद है यह वाला फॉर्मला यह है उतक्रम्निय समतापिय प्रक्रम का फॉर्मला हमने यह भी याद किया था कि इस V2 by V1 को replace करके हम क्या लेख सकते हैं P1 upon P2 चलिए तो मैंने क्या किया यहां कारे का फॉर्मला रख दिया यह minus और minus मिलकी क्या हो जाएगा बिटा प्लस हो जाएगा यादि कि Q reversible बराबर क्या आजाएगा 2.303 nRT log V2 by V1 अब हमें जो है इस फॉर्मला को यूज़ करना है delta S बराबर Q reversible upon T को delta S बराबर Q reversible upon T में अगर हम यह Q का मान अगर put कर देंगे क्यों का मान put कर देंगे तो यह formula divide by क्या आजाएगा बिटा T आजाएगा यानि कि यहाँ पर 1T से 1T क्या हो पाएगा cancel अगर top से top cancel हो जाएगा तो उतक्रमनिय समतापिये प्रक्रम में कारे का formula क्या आगया 2.303 nRT log V2 by V1 या P1 upon P2 यह formula आभी के अभी आपको याद करना है बिटा मैं यह नहीं कहरा हूँ कि आपको derivation याद करना है derivation केवल और केवल आपके school के point of view से है अगर आपको कहीं पर subjective आपको derivation करना है तो हाँ बिल्कुल सही है लेकिन क्योंकि हमारे need के point of view से तो derivation कहीं काम नहीं आता derivation हमारे बिल्कुल भी काम करना है इसी moment पर आपको यह formula याद करना है बलकि मैं तो यह कहूँगा बिटा कि यह formula आप ना भी याद करे तो चलेगा क्योंकि यह formula कारिका जैसा ही तो है हमने समतापी उतक्रमनी प्रक्रम में कारे का formula याद किया था वो क्या था minus 2.303 nrt log v2 by v1 बस उस formula में से हमें दो चीजों को हटाना है वो दो चीजें कौन-कौन सी है बिटा minus और t किसको उसको उटाना है बिटा minus और t को हटाना है अगर minus और t को हटा देंगे तो हाँ entropy परिवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् अब जो सेकंड प्रक्रम है उसका नाम है उत्करम निये सम आयतनिक प्रक्रम हम जानते हैं बिटा सम आयतनिक प्रक्रम में आयतन नियत रहता है मतलब ना तो प्रसारण होगा और नहीं संपीडन होगा तो कारे का मान कितना होगा जीरो अगर कारे का मान जीरो है तो ओश्मगत तिकी के प्रथमनियम के अनुसार डेल्टा E बराबर Q प्लस W से W का मान कितना पूट कर देंगे 0 इसका मतलब Q बराबर कितना हो जाएगा डेल्टा E इस Q को हमने यहाँ पर रहिख दिया है Q-reversible मतलब उत्करमनिय प्रक्रम में उस्मा का विनि में बराबर किया हो जाएगा डेल्टा E और हम जानते हैं कि नीयत आईतन पर ऊस्मा क्या होता है NCV डेल्टा T होता है मतलब हम बोल सकते हैं यहां से कि क्यों रिवर्सिबल बराबर क्या हो जाएगा ncv delta t वैसे जो result आया यहां पतक इस result को तो हम बहुत easily ला सकते थे क्योंकि अगर नियत आयतन पर उश्मा होगी सम आयतनिक प्रक्रम में जो उश्मा होगी हो किसके बराबर होती है ncv delta t के बराबर होती है चलिए अब मैं delta s का मान निकालूँगा entropy परिवर्तन का मान निकालूँगा तो delta s बराबर q reversible upon t हो जाएगा और इस q reversible के मान को में हां replace करूँगा लेकिन एक बात समझना यहां पर देखिए यह जो प्रक्रम हमने माना हुआ है वो उतक्रमनी प्रक्रम है इसका मतलब मानली जी हमारे पास एक निकाल है और उस निकाल में बहुत सारे क्या है मानली जी अनों है या परमानों है बहुत सारे अनों भी होंगे या परमानों भी होंगे हर एक अनों या परमानों की entropy में समान व्रद्धी होगी क्योंकि जो उश्मा हमने यहां सप्लाई किया है वो बहुत उत्क्रमनी रूप से मतलब बहुत धीरे धीरे सप्लाई किया है मतलब अगर इस पहले वाले परमाणू या अणों की entropy में व्रद्धी डियस है तो दूसरे वाले के लिए भी कितना होगा डियस तीसरे वाले के लिए भी कितना होगा डियस चोथे वाले के लिए भी कितना होगा बिटा डियस होगा अगर हर एक परमाणों के लिए entropy में व्रद्धी डियस है तो पूरे निकाए के लिए entropy में व्रद्धी अगर निकालना है हमें तो सभी परमाणों की एंट्रोपी परिवर्तन को हमें जोड़ना पड़ेगा ऐसे बहुत सारे यहां पर परमाणों होंगे अनों होंगे या बहुत सारे कंड होंगे अगर मुझे अनंत कंड दिये जाए बहुत सारे कन हैं जिनको हम count नहीं कर सकते, अनन्थ कन हैं, तो अनन्थ ही हमें ds को जोड़ना पड़ेगा, और अनन्थ टर्म को जोड़ने के लिए हम क्या लगाते हैं, बिटा, समाकलन लगाते हैं, हमने क्या किया, यहाँ पर लिख दिया ds, और समाकलन लगा दिया, s1 से लेकर के s2 तक बराबर n cv dt upon t, बिसिकली यहाँ एक कन के लिए हमने entropy को क्या माल लिया है ds, तो अनन्थ कनो के लिए हमने सभी को जोड़ने के लिए समाकलन लगा दिया, क्या बन जाएगा, यह delta s बराबर n cv नियत हैं बाहर आ जाएगा, dt upon t यहाँ जो limit हैं, जो सीमाएं हैं वो है t1 से t2 तक, limit जब पुट करेंगे तो dt upon t का समाकलन क्या होगा बिटा, ln t और अगर यहाँ पर लिए हमने n cv ln t सीमाएं हैं t1 से लेकर के t2 तक, अगर मैं इसमें limit पुट करूँगा, तो क्या बन जाएगा, ln t2 minus ln t1, मतलब log t2 minus log t1, और log t2 minus log t1 बराबर क्या होत होता है, log t2 upon t1 होता है, यहाँ ln का मतलब आप जानते है, ln का मतलब है log base e होता है, तो delta s का formula क्या बन गया, n cv ln t2 by t1, अगर इस ln को या log base e को अगर हम log base 10 में परिवर्तित करेंगे, तो क्या बन जाएगा, delta s बराबर 2.303 n cv log t2 by t1, आप जानते हैं, यहाँ log के base में, यह important है, recently इस पर aims में से question पूछा गया था, तो हो सकता है, अब neat में भी पूछा जाए, तो important है यह वाला formula, मैं यह कहूंगा, मेरा suggestion यह है, कि आप इस प्रक्रम में derivation पर बिलकुल भी focus मत करना, कहीं काम नहीं आने वाले derivation यह, आपको ultimately यह formula याद करना है, अभी तक मैंने आपको दो प्रकार के प्रक्रम के बारे में बताया, एक का नाम था, उतकरम नहीं समतापिक प्रक्रम, और दूसरा कौन सा है बिटा, उतकरम नहीं समाइदिनिक प्रक्रम, जिसमें formula क्या आया है, डिल्टा-S बराबर 2.303 Ncv log T2 by T1, अब में जो थर्ड प्रक्रम की बात क करूंगा, उसका नाम होगा बिटा, सम उतकरमनिय सम दाबिय प्रक्रम, कौन सा प्रक्रम है उतकरमनिय सम दाबिय प्रक्रम, यह वैसे बहुत कम importance रखता है, आज तक इस पर से question ना तो aims में आया है, नहीं नीट में आया है, हमें इसका formula ही directly याद रखना है, इसका derivation में बि cp आयेगा, अंतर इतना सा है, याद भी हो गया होगा, 2.303 n cv log t2 by t1, तो यहां क्या है, 2.303 n cp log t2 by t1, ठीक है, चलिए, जो चोथा प्रक्रम है, उसका नाम है उतकरमनिय रुद्धोश्म प्रक्रम, चोथा प्रक्रम कौन सा है बेटा, उतकरमनिय रुद्धोश्म प्र बराबर कितना हो जाएगा, 0, अगर हम फॉर्मला यूज करें, डिल्टा-S बराबर q reversible upon t, अगर q reversible का मान में 0 रख दूंगा, तो डिल्टा-S का मान कितना हो जाएगा, 0, मैं कहा सकता हूँ, कि उतकरमनिय रुद्धोश्म प्रक्रम में एंट्रोपी का मान नियत रहता है, एंट्रोपी का मान नियत है, तभी तो डिल्टा-S का मान कितना है, 0, इसलिए क्योंकि यहाँ उतकरमनिय रुद्धोश्म प्रक्रम में एंट्रोपी नियत रहती है, समान रहती है, इसलिए इस प्रक्रम को हम बोलते हैं, सम एंट्रोपिक प्रक्रम, क्या बोलते हैं, सम एं तो निम्न में से सम एंट्रोपिक प्रक्रम हैं, तो सम तापी ये बोल दे, सम धाबी ये बोल दे, सम आयतनिक बोल दे और अगर एक्जाम में option दिया हुआ है उतक्रमनिय रुद्धोष्म अनुतक्रमनिय रुद्धोष्म बताईए ज्यादा सही option क्या है आंसर क्या होगा आपके रिसाब से बिलकुल exactly आपको जिद्यान दिना है उतक्रमनिय रुद्धोष्म ही होना चाहिए अनुतक्रमनिय रु डिसकस कर रहे हैं उसका नाम है रासाई निक अभिक्रिया chemical reaction chemical reaction के लिए मैं एक example लिया जैसे कि M1A plus M2B gives N1C M1, M2 और N1 यहां रस्ता मिक्रण मिती है किसी भी रासाई निक अभिक्रिया के लिए entropy परिवर्तन का formula होता है summation of entropy of product minus summation of entropy of reactant मतलब उत्पाद की entropy का योग, minus का करना है हमें अभिकारक की entropy का योग, लेकिन उन सभी entropy को हमें उनकी रस्त समिकरण मिती से गुणा करना है जैसे, अगर इस अभिक्रिया की मैं बात करूँगा, तो इस अभिक्रिया में मिट्टा उत्पाद कौन है C, अभिकारक कौन है A और B अगर इस अभिकरिया के लिए मैं entropy परिवर्तन का expression लिखूंगा मैं कहूंगा कि N1 गुणा C का entropy N1 रस्तमिकर नमें 300 गुणा करना पड़ेगा N1 गुणा C का entropy माइनस अभिकारक के लिए M1 गुणा A का entropy M2 गुणा B का entropy कई बार ये formula काम आता रहेगा इसे हमें याद करना है कि किसी भी रासाइनिक अभिकरिया के लिए entropy परिवर्तन बराबर उत्पाद की entropy माइनस अभिकारक की entropy उन्हें हमें गुणा करना होगा उनकी रस्तमिकरणमिती से क्लियर है बिटाई वाली चीज अब जो बिटाई हमें last case लेना है वो है प्रावस्था परूपांतरन के दोरान entropy में परिवर्तन मतलब जब भी कोई face change होगा प्रावस्था परिवर्तित होगी मतलब ठोस का द्रव में परिवर्तन परिवर्तन के दोरान कितना entropy बढ़ेगा या कितना entropy कम होगा इस पर calculation हमें करनी है प्रावस्था परिवर्तित होती है तो वह एक नियत तापवर दापपर होती है फर एक्जामपल अगर माली जी में बात करता हूँ कि हैर H2O liquid जो है मतलब जल जो है अगर उसके वाश्प में परिवर्तित होगा H2O gas में परिवर्तित होगा तो इस प्रक्रम के दोरान यह जो प्रक्रम है यह हम जानते हैं 100 degree Celsius, 1 ATM दापर मतलब एक निशित तापवर दापर होती है और इस तापवर दापर हम जानते है जो प्रक्रम होता है कैसा होता है उत्क्रमनी प्रक्रम होता है और इस उत्क्रमनी प्रक्रम के लिए हमें entropy में परिवर्तित निकालना सीखना है इसमें हम 3 केस लिने वाले हैं पहला होगा गलन की entropy दूसरा होगा वाश्पीकरन की entropy और तीसरा होगा और जपातन की entropy चलिए सब फर्स केस है गलन के entropy और इस गलन के entropy का symbol हम क्या उस करेंगे बेटा delta S fusion क्योंकि गलन को हम English में क्या कहते हैं बेटा fusion या कभी-कभी से हम लोग melting भी कहते हैं melting तो हमेशा है समझ माता होगा कि melt हो जाना मतलब solid का drov में convert हो जाना ठोस का उसके दरव अवस्था में convert हो जाना ही क्या होता है बेटा गलना होता है या fusion होता है या melting होता है अब गलना क्या definition इसका बेटा गलनांक पर एक मोल ठोस का द्रव में परिवर्तन के दोरान एंट्रोपी में परिवर्तन ही क्या कहलाएगा गलन के एंट्रोपी मतलब यहां पर ठोस का कितना मोल होगा एक मोल और जब ठोस का एक मोल का उसके गलनांक पर अगर उसका गलन होगा तो जो entropy में परिवर्थन है वही क्या कहलाएगा entropy में परिवर्थन चलिए इसका formula हमें याद करना है कि delta S fusion बराबर होता है delta H fusion upon T इसमें कोई बड़ी बात नहीं देखोई simple सी बात है कि अगर यहाँ पर जो भी उश्मा का आदान प्रदान होगा उसको हम क्या लिख सकते हैं delta H लिख सकते हैं हम जानते हैं यह जो प्रक्रम है यह एक उश्मा शोशी प्रक्रम है इसमें जो भी उश्मा अवशोशित होगी वो क्या किस के बराबर होगा delta H के बराबर तो delta H upon क्या हो जाएगा T हो जाएगा सेकंड केस हम लेने वाले हैं वाश्पी करण की एंट्रोपी मतलब इस बार किसी भी लिक्विड का उसके वाश्प में रूप आंतरण होगा क्या डेफिनेशन हो जाएगा हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि कौथनांक पर कौन से तापर बेटा कौथनांक पर एक मोल द्रव का उस इसका फॉर्मला भी बिल्कुल सिमिलर ही है कि डेल्टा एस वेपोराइजिशन बराबर डेल्टा एच वेपोराइजिशन अपन क्या हो जाएगा टेंपरेशर टी हो जाएगा लास्ट केस कौन सा बचा है बेटा उर्ध पातन की एंट्रोपी इंगलिश में हम इसे बोलते ह में बदलेगा यानि कि एक मोल ठोस का कि इसी निश्चित्ता पर उसकी वाश्प अवस्था में रूपांतरित होने पर जो एंट्रोपी में परिवर्धन होगा उसे ही हम क्या बोलेंगे बेटा उर्ध पातन की एंट्रोपी और सिम्बल क्या हो जाएगा डेल्टा एस सब्ल इसके अलावा और कुछ भी नहीं है तो पीटा हम टॉपिक पड़ रहें विभिन प्रक्रम में एंट्रोपी परिवर्धन एक बार में आपको याद दिलाओंगा कि कौन-कौन से फॉर्मला है जल्दी से एक बार हम यहाँ पर लिखेंगे कि कौन-कौन से फॉर्मला है जो ह एंट्रोपी में परिवर्धन का फॉर्मला हमें याद नहीं करना जस्ट हमें रिलेट करना है किस से रिलेट करना है कारे से यहाँ पर जो एंट्रोपी में परिवर्धन का फॉर्मला है वो होता है 2.303 nr log क्या हो जाएगा v2 by v1 या फिर क्या होगा यह p1 by p2 बस कारे के फ हटा दो और टी हटा दो फॉर्मला तयार हैं फिर हमने पड़ा था पिटा सम आयतनिक प्रक्रम सम आयतनिक प्रक्रम में हम जानते हैं फॉर्मला जो आया था डेल्टा डेल्टा एस बराबर क्या है था टू पॉइंट 303 एन सीवी लॉग टीटू बाई टीवन याद है इसा फिर थार्ड हमने लिया था पिटा सम दावी प्रक्रम जैसे मैंने बुला सम दावी है शायद आपको यादा होगा बस इस सीपी की जगह हमें क्या लिखना होगा बिटा सीवी की जगह क्या लिखना होगा बिटा सीपी लिखना होगा मतला फॉर्मला क्या बनेगा डिल्टा एस बराबर 2.303 एन सीपी लॉग टीटू बाई टीवन फिर फूर्थ केस हमने लिया अब मैं बोल रहा हूं के अवल उत्क्रम निया रुद्धोश्म प्रक्रम के लिए उत्पाद के एंट्रोपी माइनस अभिकारक के एंट्रोपी गुणा करना है रस्समे करण मिती को और लास्ट केस हमने लिया विटा प्रावस्था रूपांतरन के लिए तो क्या होगा हमेशा डेल्टा एस बराबर डेल्टा एच अपान टी अंड़स्टूड है विटा ये